दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का खजाना खाली, सिरसा और कालका ने किया विश्वासघात। करीब 300 करोड़ रुपए सालाना बजट वाली दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी वर्तमान में खस्ताहाल हो गई है। कमेटी का खजाना पूरी तरह से खाली है। इसके चलते पिछले छह महीने से कर्मचारियों का पीएफ का पैसा भी नहीं जमा हो पाया है, जबकि कर्मचारियों के वेतन से हर महीने पीएफ का पैसा कमेटी प्रबंधन काट रहा है, लेकिन पीएफ विभाग में जमा नहीं कर रहा है। हालात ये है कि जुलाई 2020 में आधी रकम पीएफ के एवज में जमा हुई है, उसके बाद से अब तक एक रुपया भी जमा नहीं किया गया है। इसको लेकर पीएफ विभाग ने दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी को नोटिस थमा दिया है। साथ ही 10 दिन का समय देते हुए चेतावनी दी है कि अगर तत्काल कर्मचारियों के पीएफ का भुगतान न किया तो जिम्मेदार लोगों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसके तहत कमेटी का खाता भी अटैच हो सकता है, साथ ही इसमें जेल का भी प्रावधान है। बता दें कि कमेटी में 1700 से अधिक कर्मचारी हैं। इनका पीएफ हर महीने करीब बासठ लाख रुपए कट जाता है। इस हिसाब से छह महीने का पीएफ साढ़े चार करोड़ रुपए से ज्यादा बनता है। ये सभी कर्मचारी दिल्ली से गुरुद्वारा प्रबंधक से जुड़े हैं। कर्मचारियों के वेतन को लेकर तो समस्या पहले से ही चलती आ रही है, लेकिन यह नई समस्या पीएफ की खड़ी हो गई है। पीएफ के अलावा दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी में कर्मचारियों एवं उनके परिवारों को लेकर शुरू की गई स्कीमें भी खटाई में पड़ गई है। इसमें लड़कियों की शादी में शगुन स्कीम सहित कई स्कीमें थी।
देखो जी, आज दिल्ली गुरुद्वारा कमेटी का जो मैं मेन दो इश्यूज़ हैं उसके ऊपर मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। एक इशू तो है इसमें कि दिल्ली गुरुद्वारा कमेटी पिछले आठ महीने से कर्मचारियों के साथ बहुत बड़ा विश्वासघात, बहुत बड़ा धोखा कर रही है। उनकी सैलरी में से जो उनका प्रोविडेंट फंड जमा कराने के लिए पैसा काटा जाता है, वो पैसा gurdwara committee provident fund department में जमा नहीं करा रहा। जो उनसे काटा जा रहा है वो भी नहीं जमा करा रहा, जो अपनी तरफ से शेयर डालना है वो भी नहीं जमा करा रहा, जो कुल मिला के एक महीने का बासठ से पैंसठ लाख रुपए बनता है। आठ महीने से ये पैसा नहीं जमा हुआ, लगभग पाँच करोड़ रुपया, तो पीएफ डिपार्टमेंट ने इनको एक नोटिस इशू किया पच्चीस जनवरी को, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर दस दिनों के अंदर आपने ये पैसा जमा नहीं कराया तो आपके जो अटैचमेंट ऑफ बैंक अकाउंट है उसको अटैच कर दिया जाएगा। आपकी जो ऊपर जो appointment of receiver to run the business, आपके ऊपर एक रिसीवर अपॉइंट किया जा सकता है। अगर आप ये सब नहीं करेंगे तो उन्होंने लिखा attachment and auction of movable and immovable properties, आपकी प्रॉपर्टी की अटैचमेंट की जा सकती है या उसको अपना ऑक्शन की जा सकती है। इसके बाद उन्होंने आगे लिखा है arrest and detention in civil prison, आपको जेल भी की हो सकती है, पाँच साल की जेल और इसमें पच्चीस हज़ार रुपये जुर्माने का प्रावधान है। दस दिन का समय है। मैं समझता हूं कि जो दिल्ली गुरुद्वारा कमेटी अपने कर्मचारियों के प्रति, उनके हकों के प्रति, उनने उनके भविष्य के प्रति सुचेत नहीं है, सीरियस नहीं है, वो कितना बाकी अपने कामों के प्रति सीरियस होगी, इस बात को समझने की ज़रूरत है।
बीसीएन न्यूज के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।